सब्सक्राइब करें the speed study channel को और घंटी वाले बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।
नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं आपका हमारे चैनल the speed study में। आज का जो वीडियो है हमारा वो रहेगा पार्ट टू। आज हम पार्ट टू पढ़ाएंगे। अगर आपने अभी तक हमारा पिछला वीडियो नहीं देखा है तो पहले जाके उस वीडियो को देखिए, क्योंकि जो आज का जो कॉन्सेप्ट है आज उसमें बहुत सारे डाउट रह जाएंगे अगर आप पिछला वीडियो नहीं देखे रहेंगे तो। तो आज हम बात करेंगे आवेशों के गुणों के बारे में, प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज। तो आवेशों गुणों में गुणों के बारे में आज हम बात करेंगे, ठीक है। तो इसमें सबसे पहला गुण आता है विद्युत आवेश की योज्यता, एडिटिविटी ऑफ चार्ज। अब देखते हैं एडिटिविटी ऑफ चार्ज क्या होता है, ठीक है। चलिए मानते हैं ये कोई एक ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट है, इसमें हमने प्लस थ्री क्यू का आवेश दिया, प्लस टू क्यू कूलाम और plus three plus Q and minus two Q. अब कहा जाए कि जो ये ऑब्जेक्ट है इसका जो इसमें आवेश है इसका कुल आवेश कितना होगा, तो आप बोलेंगे सिंपली सर इसको हम पूरा ऐड कर देंगे और हमारा कुल आवेश हमें पता चल जाएगा। तो ठीक वही करना है, जिसकी प्रॉपर्टीज अगर हम देखें, अगर देखें तो इसको हम लिख सकते हैं Q बराबर Q one plus Q two plus Q three और कहां तक चला जाएगा ये Q N तक, प्लस Q N तक, ठीक है। अब हम अगर इसको ऐड करें तो क्या होगा, ऐड करेंगे सीधा तीन दो पांच पांच एक छह, यहां हो जाएगा Q बराबर सिक्स Q और यहां माइनस टू है तो यहां पे लिखेंगे माइनस टू Q। अब हमारा Q dash मान लेंगे इसे, Q dash बराबर क्या आएगा, Q dash बराबर आएगा, अगर हम छह में से दो माइनस करेंगे तो आएगा फाइव Q। यही हमारी प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी ऑफ एडिटिविटी, ठीक है। क्या किया हमने, ये जो ऑब्जेक्ट था इसमें कुछ आवेश थे, हमने कहा आपसे कि ये जो आवेश है इसका कुल योग कितना होगा, तो आपने क्या किया, इन सभी को ऐड कर दिया। अब आप ये नहीं करेंगे, आप सर बोले कि इसमें ऐड करना है तीन दो पांच एक छह दो आठ, नहीं, क्योंकि यहां पर ऋणात्मक भी है, ये देखिए ऋणात्मक है तो आप माइनस करना पड़ेगा आपको। ये हमारा हो गया पहला प्रॉपर्टीज। पहला प्रॉपर्टीज आपको समझ में आया। मैंने बताया कि कोई एक ऑब्जेक्ट है उसमें कुछ आवेश स्थित है, आवेशों का इसमें कुल आवेश कितना होगा, तो हमने सारा योग कर दिया। योग है, अब बीच में ऋणात्मक था जिसे हमने माइनस में किया, तो हमारा विद साइन, ये बात ध्यान देना, जो आंसर आएगा उसे आप साइन में लिखेंगे, चाहे प्लस होगा तो प्लस में लगाएंगे और माइनस होगा तो माइनस में लगाएंगे, ठीक है। अब अगली प्रॉपर्टी अगर देखें, हम अगली प्रॉपर्टी की बात करें तो अगली प्रॉपर्टी हमारी हो जाएगी इनवेरिएंस ऑफ चार्ज।
क्या होगा? Invariance of. अगला देखेंगे हम इनवेरिएंस ऑफ चार्ज। जो हमारी अगली प्रॉपर्टी है वो है इनवेरिएंस ऑफ चार्ज, यानी आवेश की निश्चितता। अब हम आवेश की निश्चितता के बारे में पढ़ेंगे। देखिए आपका कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा अगर आप देखेंगे। निश्चितता मैं बताऊंगा निश्चितता होता क्या है, ठीक है। ये जो है ये वस्तु के वेग पर निर्भर नहीं करता है, वस्तु के वेग पर निर्भर नहीं करता है, ठीक है, वस्तु के वेग पर निर्भर नहीं करता है। Charge does not belong to charge, क्या बताया मैंने इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए, charge does not belong on velocity, ठीक है, charge does not depend on velocity. अब इसको देखते हैं हम एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। मान लीजिए कोई द्रव्यमान वाली वस्तु है, ठीक है, इसको मैंने कस के पकड़ा और इस पर एक कूलाम का आवेश है, इसको मैं भागता हूं अस्सी की स्पीड में। ओह सर अस्सी की स्पीड में नहीं, आप जितना ही मानो, मैं इसे पकड़ के भागा, और चाहे आप चालीस की स्पीड भागें चाहे अस्सी की स्पीड भागें, ठीक है, इस पर जो कूलाम रहेगा आप बताओगे सर इस पर एक कूलाम ही रहेगा, क्योंकि मैंने अभी बताया आपको कि जो वस्तु है वो निर्भर नहीं करती है वेग पर। Charge does not depend on velocity, ठीक है। मान लीजिए कोई द्रव्यमान वाली वस्तु है, इस पर हमने एक कूलाम का आवेश है, इसको मैं पकड़ता हूं खूब तेज से और भागता हूं, तो इसका आवेश कितना रहेगा बाद में, एक कूलाम ही रहेगा, क्योंकि मैंने अभी यहां पर क्लियर कर दिया। तो हम लिख सकते हैं यहां पर Q at rest is equal to Q in motion. जितना ये आराम की स्थिति में रहेगा, क्यों आवेश जितना उसके आराम की स्थिति में रहेगा, गति करने पर इन मोशन में भी चार्ज उतना ही रहेगा, ठीक है। ये डाउट आपका क्लियर हो गया होगा, ठीक है, आप इसको नोट कर सकते हैं। मैंने आपको बताया है कि अगर मैं साइड में जाऊं तो आप वीडियो को पॉज करके इसे आप नोट कर सकते हैं। आशा करता हूं आपने इसे नोट कर लिया होगा। अगर हम अगला बात करें अगली प्रॉपर्टीज के बारे में, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज, आवेश पर संरक्षण के गुण, ठीक है, कंजर्वेशन ऑफ कंजर्वेशन ऑफ चार्ज, आवेश का संरक्षण, आवेश का संरक्षण। ठीक है, अगर हम बात करें इसका तो हम कह सकते हैं कि आवेश को ना तो हम उत्पन्न कर सकते हैं और ना ही इसे नष्ट कर सकते हैं। चार्ज can not be, ऐसे इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए, charge can neither be create, charge can be neither be create और नॉर डिस्ट्रॉय। हम यहां पे लिख रहे हैं, ठीक है, आप लोग भी हमारे साथ आप नोट करते चलिए क्योंकि नोट्स में सबसे महत्वपूर्ण होता है। आवेश को ना तो उत्पन्न कर सकते हैं और ना ही इसे नष्ट कर सकते हैं, बल्कि इसे एक रूप से या एक वस्तु से दूसरे वस्तु में परिवर्तित कर सकते हैं, परिवर्तित करते हैं, परिवर्तित कर सकते हैं। अभी मैंने बताया आवेश का संरक्षण, क्या बताया कि आवेश को हम ना तो उत्पन्न कर सकते हैं और ना ही हम इसे नष्ट कर सकते हैं। ठीक है, अब हम एग्जाम्पल लेते हैं। अगर आपने पिछली क्लास हमारी नहीं देखी है तो आप फटाफट उसे देखिए, क्योंकि जो डाउट है उसमें आपको कभी क्लियर नहीं होगा अगर आपने पहला पार्ट नहीं देखा होगा, क्योंकि ये पहले पार्ट पे ही डिपेंड करता है, इसके गुणों के बारे में हम बात कर रहे हैं। चलिए, हमने पिछले वीडियो में लिया था ग्लास रॉड यानी कांच की छड़, ठीक है, और दूसरी बार लिया था मैंने दूसरी तरफ सिल्क क्लॉथ यानी रेशम का कपड़ा। हमने बताया था कि जब किसी आवेश वाली वस्तु को हम किसी रेशम कपड़े पर रगड़ते हैं तो जो इसका आवेश है वो इसमें चला जाता है, ठीक है, यानी ये हो जाएगा पॉजिटिव चार्ज और ये हो जाएगा निगेटिव चार्ज, क्योंकि इसके पास कमी हुई, इसके पास आवेशों की कमी हुई, इसलिए यहां पर धनात्मक आया और यहां पर अधिकता हुई जिसके कारण यहां पर माइनस आया, माइनस का चार्ज आया। ठीक है, डाउट क्लियर? क्योंकि जो इसका इलेक्ट्रॉन था वो इसमें गया जिससे इसे कमी होने के कारण ये पॉजिटिव और ये अधिकता होने के कारण निगेटिव। अब एग्जांपल और देखते हैं हम, एक एग्जांपल हम और देखेंगे इसका, जिससे आपका डाउट क्लियर हो सकता है, उम्मीद करूंगा हो जाएगा। ठीक है, मान लीजिए हमने बानवे यूरेनियम दो सौ अड़तीस का विखंडन करवाया। अभी आपको सोच रहे हो कि सर ये कहां से आ गया। जब हम नाभिकीय ऊर्जा पढ़ेंगे तब वहां पर इसका बहुत बड़ा महत्व रहेगा। ठीक है, जब हमने बानवे यूरेनियम का दो सौ अड़तीस का विखंडन कराया तो हमारे पास बचा नब्बे थोरियम दो सौ चौंतीस और प्लस क्या निकला, एक हीलियम का नाभिक यहां पर निकल गया। ठीक है, और बहुत सारी मात्रा में बहुत सारी मात्रा में ऊर्जा का उत्सर्जन हुआ। तो हमने बताया नब्बे यूरेनियम का जब हमने विखंडन करवाया तो बाद में हमें क्या प्राप्त हुआ, नब्बे थोरियम दो सौ चौंतीस और प्लस एक हीलियम का नाभिक और प्लस ऊर्जा उत्सर्जन ऊर्जा का उत्सर्जन हुआ। ठीक है, अब देखते हैं नब्बे थोरियम नब्बे दो बानबे हुआ, दो सौ अड़तीस था, दो सौ चौंतीस चार दो सौ अड़तीस बराबर हो गया। इस पर ना तो आवेश का आ, कहीं कम हुआ और ना ही इसे नष्ट कर सके और ना ही उसे उत्पन्न किया जा सका। बाद में इससे हम एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित कर सकते थे, कर सकते हैं। इसलिए मैंने आपको एग्जांपल के थ्रू बताया, आपको बिल्कुल भी समझ में आ गया होगा। आप इसे नोट कर सकते हैं, वीडियो को पॉज कर लीजिए। मैंने आपको बार बार कहा है कि आप वीडियो को अगर पॉज करेंगे तो आपको आसानी से समझ में आएगा। ठीक है, अगला हम बात करेंगे क्वांटिजेशंस ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज। इसको मिटा दे रहे हैं, आवेश का क्वांटीकरण, आवेश का क्वांटीकरण। ठीक है, आवेश का क्वांटीकरण क्या कहता है, हम आवेश को अनिश्चित रूप में विभाजित नहीं कर सकते हैं। क्या बताया मैंने, आवेश को अनिश्चित रूप में हम विभाजित नहीं कर सकते हैं। जैसे मैंने कहा पांच इलेक्ट्रॉन उसे दे दो, तो मैंने पांच इलेक्ट्रॉन दिया। अगर मैं ये कहूं कि मैं साढ़े चार इलेक्ट्रॉन उसे दूंगा या दे दूं, तो कभी नहीं, आधा पौना आ, कभी हम ये नहीं देंगे, क्योंकि अगर मिनिमम जो उसका आवेश होगा हम देंगे एक कूलाम। ये नहीं देंगे कि साढ़े चार दे दिया या चार दशमलव इतना दे दिया, साढ़े तीन दे दिया, साढ़े ढाई दे दिया, डेढ़ दे दिया, नहीं। अगर मिनिमम में है, मिनिमम माने तो एक कूलाम, एक कूलाम हम देंगे। अब इसकी प्रॉपर्टी देखते हैं। प्रॉपर्टी क्या है, प्रॉपर्टी निकल के आता है Q बराबर प्लस माइनस एन ई। ये हमारी मेन प्रॉपर्टी है इसकी। ठीक है, जहां पर N इलेक्ट्रॉनों की संख्या है और E बराबर होता है, इसको ध्यान दीजिएगा, one point six into ten की पावर निगेटिव में नाइनटीन।
ये याद करना पड़ेगा आपको, आप इसे फटाफट याद कर लीजिए। मैंने क्या बताया, E बराबर one point six into ten की पावर निगेटिव नाइनटीन होता है। ठीक है, अब देखते हैं इसके ऊपर एक उदाहरण लेते हैं। हाँ, इसको मैं लिख दे रहा हूं, नहीं तो आप लोग नोट नहीं किए होंगे अभी। प्लस माइनस एन ई, ठीक है, आप लोग नोट कर ले फटाफट। अब हम एक क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन क्या था, यदि किसी वस्तु पर निगेटिव वन कूलाम देते हैं तो बाद में उसके इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होगी। क्वेश्चन हम लिख दे रहे हैं फटाफट। यदि किसी वस्तु पर, ये आपका न्यूमेरिकल है, एग्जाम्पल है, यदि किसी वस्तु पर यदि किसी वस्तु पर माइनस एक कूलाम आवेश हो, क्या बताया, यदि किसी वस्तु पर माइनस एक कूलाम आवेश हो, उस पर उस पर इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होगी, इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होगी। अब हम इसका ऑप्शन दे दे रहे हैं आपको, ठीक है। ऑप्शन ए है one point six into ten की पावर एटीन, दूसरा ऑप्शन दे दे रहे हैं सिक्स इंटू टेन की पावर एटीन, और तीसरा ऑप्शन दे रहे हैं six into six point two five into ten की पावर एटीन, और चौथा दे दे रहे हैं आपको इसी तौर पे इसी तौर पे देंगे आपको, ठीक है। चौथा क्या दे दे रहे हैं, not none of these, none of these, ठीक है। अब आप अब फटाफट इसको कर लीजिए न्यूमेरिकल, उसके बाद मैं बताता हूँ कैसे होता है, ठीक है। आप वीडियो को पॉज कर दीजिए, आप क्वेश्चन सॉल्व करिए। अब देखिए मैंने क्या बताया, क्या होता है, अभी नीचे दिखाई नहीं देगा। मैंने यहां पर बताया आपको Q बराबर एन ई, Q का मान हमें दिया गया है एक कूलाम, N हमें निकालना है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या हमें ज्ञात करनी है, तो हम यहां पे लिखेंगे N बराबर Q अपान E, ठीक है। E का मान हमें आपको याद कराया है, क्या होता है, E बराबर one point six into ten की पावर माइनस निगेटिव नाइनटीन होता है। तो यहां पर कितना है, एक कूलाम, वन अपान हो जाएगा one point six into ten के पावर निगेटिव नाइनटीन। अगर इसका हम इसको बेसिक तौर पे सॉल्व करें तो हमारा आंसर आएगा सिक्स इंटू टेन की पावर एटीन, ठीक है। इसको अगर अब देखिए, मान लीजिए ऑप्शन में ये भी दिया गया है और ये भी दिया गया है, अगर ये वाला ऑप्शन दिया है तो इसको हम एकदम एग्जैक्ट सॉल्व करके तो हमारा ये लगभग में आएगा आपका आंसर।
लगभग में आएगा। अब इसका जो एग्जैक्ट आंसर आएगा six point two five into ten की पावर एटीन, जी आपका इसका एग्जैक्ट आंसर आएगा। ठीक है, अब आप इसको समझ गए होंगे, फटाफट नोट करिए आप, इसको हम मिटा दे रहे हैं। तो आपको ये मैंने चार प्रॉपर्टीज बताई आपको, उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया है तो वीडियो को एक बार फिर से पीछे जाइए, समझिए, नोट करिए नोट्स में। अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो आप पिछला वीडियो देखिए, उसमें कुछ डाउट हैं आपको क्लियर होंगे। जैसे मैंने बताया अभी आ, तीसरे वाले क्या बताया, तीसरे वाले कंजर्वेशन संरक्षण का गुण में, जिसमें मैंने सिल्क का आ, आवेश पर सिल्क का मैंने नहीं क्या बोलते हैं उसको, आवेश का मैंने किसी छड़ को, कांच की छड़ को मैंने रेशम कपड़े पर रगड़ा था तो उसमें कुछ आवेश निकले थे, वो आवेश आपको पिछले क्लास में डाउट में मिलेंगे। अब आगे देखते हैं हम कूलाम का नियम। ये बच्चों के बहुत रहता है सर कूलाम का नियम, कूलाम का नियम क्या होता है, तो मैं बताऊंगा आपको कूलाम का नियम। मैं थ्योरी नहीं लिखवाऊंगा, मैं आपको केवल कॉन्सेप्ट क्लियर कराऊंगा कि कूलाम का नियम होता क्या है, इसके यूज कहां पे हैं। ठीक है, कूलाम का नियम अगर हम देखेंगे तो मान लीजिए कोई एक प्लस चार्ज है, स्थित बिंदु, स्थित बिंदु है, मान लीजिए ये है क्यू वन और ये क्यू टू है और इस पे एक आर डिस्टेंस दूरी है, आर दूरी है। मैंने बताया था आपको पहली क्लास में ही कि पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज एक दूसरे को क्या करते हैं, प्रतिकर्षण करते हैं, रिपेल करते हैं। ठीक है, सेम वही पोजीशन यहाँ पे आई है, यहाँ पे प्लस चार्ज है और प्लस चार्ज है, तो ये एक दूसरे को क्या करेंगे, ये रिपेल करेंगे, ये उधर जाएगा, ये इसको ढकेलेगा एक दूसरे को, ये इधर जाएगा। ठीक है, क्या बताया मैंने कि जो ये चार्ज है, अगर क्या करते हैं, क्या कहते हैं उसे, जब नेगेटिव और पॉजिटिव चार्ज होता तभी एक दूसरे को आकर्षण करते, ये एक दूसरे को जाके मिलने की कोशिश करते, लेकिन यहां पर चार्ज अलग, चार्ज सेम है, प्लस है और माइनस है, इसलिए एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, रिपेल कर रहे हैं। तो हम यहां पर एक समीकरण ले सकते हैं, F Q one Q two upon R square. ये जो क्यू वन और क्यू टू है ये प्रपोज व्युत्क्रमानुपाती है बल के। मैंने आ, आप डिफिनेशन में देखेंगे तो उसमें अगर डिफिनेशन लिख लीजिए आप, मैं बता दे रहा हूं, किन्हीं दो स्थित बिंदु आवेशों के मध्य, किन्हीं दो स्थित बिंदु के मध्य लगने वाला आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण बल उनके गुणनफल के अनुक्रमानुपाती होता है तथा उनके जो बीच की दूरी है उसके वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। ये हमारा एक बन के आया समीकरण। अब प्रोपोर्शनल हटाना है तो हम कांस्टेंट लाएंगे, जो कांस्टेंट लाएंगे तो हल्ला बोल देगा, अफरा तफरी मचा देगा फिर से। तो हम देखते हैं क्या होगा, F equal to K Q one Q two upon R square. हम यहां पे लिख देंगे जहां जो के है वो क्या है, कांस्टेंट है या नियतांक है, नियतांक है, ठीक है। अगर देखें इसकी वेक्टर फॉर्म की, तो हम वेक्टर फॉर्म बता दे रहे हैं आपको, ठीक है। F vector is equal to K Q one Q two upon R square और आर कैप, ये हमारा है वेक्टर फॉर्म। आप इसको नोट कर लीजिए फटाफट। ये आपका एरो में, ये जब ये मैं ये लगाऊं समझ लीजिए कोई जहरीली जहरीला कॉन्सेप्ट है, आप इसे नोट कर रहे हैं फटाफट। ये हमारा वेक्टर फॉर्म है। मैंने आपको डायरेक्शन बताया कि अगर पॉजिटिव चार्ज है तो एक दूसरे को प्रतिकर्षण करेगा, अगर निगेटिव और पॉजिटिव चार्ज है वो एक दूसरे को आकर्षण करेगा, ठीक है। अब हम इसको डाउट क्लियर हो गया। अब हम देखेंगे, आगे पढ़ेंगे। कूलाम के नियम में ही कुछ कॉन्सेप्ट है, उसको हम समझेंगे। आप नोट्स के तौर पर लिख सकते हैं इसे। आपको पता है जब मैं ये नोट्स लिखता हूं तब कुछ जहरीला कॉन्सेप्ट होता है। तो आप देखेंगे जो वहां पे के महानुभाव आए थे नियतांक, तो के का मान होता है one upon four pi epsilon naught, ये उसके का मान होता है। क्या होता है? One upon four K epsilon naught, ठीक है। मैंने बताया के बराबर one upon four pi epsilon naught होता है। अगर हम देखें इसका जो मात्रक होता है वो क्या होता है, इसका जो मात्रक होता है वो हम कह सकते हैं नाइन इंटू टेन की पावर नाइन इंटू टेन की पावर नाइन होता है। इसका जो मात्रक है के का जो मान है वो होता है नाइन इंटू टेन की पावर नाइन। अगर इसकी हम बात करें मात्रक की, इसका मान है, अगर इसकी बात करें इसकी हम मात्रक की, तो वो होता है newton into metre square upon coulomb का स्क्वायर होता है। अब हम आगे बात करेंगे के के बारे में। के और क्या क्या होता है। के का जो नाम होता है, अब इन महान भाव का नाम भी है, नाम क्या है के, के का नाम होता है माध्यम का परावैद्युतांक। क्या है? माध्यम का परावैद्युतांक होता है। के का नाम होता है माध्यम का परावैद्युतांक, डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट। परावैद्युतांक किसी का इंग्लिश होता है di constant, di constant नहीं डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट, ठीक है। क्लियर हो गया आपको, डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट होता है। अब देखते हैं एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं। अगर एग्जाम्पल के थ्रू देखें, चलिए ठीक है। अगर के का जो के है वो हवा, मान लीजिए हवा और निर्वात में, हवा और निर्वात में के का मान क्या होगा? तो के इक्वल टू, जब मान लीजिए कोई वस्तु हवा और निर्वात में है तो के का मान होता है एक, के इक्वल टू वन हम कह सकते हैं। ठीक है, हवा और निर्वात में है तो के बराबर वन होता है। अब आगे देखें हम इसका दूसरा, अगर मान लीजिए मान लीजिए किसी धातु मेटल मेटल का मेटल में के का मान क्या होगा, धातुओं में जो के है उसका मान क्या होता है, धातुओं में के का मान क्या होता है, तो के का मान होता है इनफाइनाइट। ये सब बेसिक कॉन्सेप्ट हैं, आपको न्यूमेरिकल में इसका बहुत काम आने वाला है, इसलिए बड़े ध्यान से समझिए इसको। धातुओं में के का जो मान होता है वो होता है अनंत, अनंत होता है। अगला देखते हैं परावैद्युतांक माध्यम। परावैद्युतांक माध्यम, बच्चे जो है इसी कॉन्सेप्ट में थोड़ा गलती करते हैं, आज हम इसको क्लियर कर देंगे। जो के का मान है, के परावैद्युतांक माध्यम में K is greater than one, K बड़ा होता है वन से, ठीक है, के क्या होता है वन से बड़ा होता है। अगर हम एप्सिलॉन not की बीमा की बात करें, इसको मिटा देंगे, ठीक है, आप नोट कर लिए होंगे, आप नोट कर लीजिए फटाफट वीडियो को पॉज करके, यानी रोक के, पॉज की मतलब होता है रोक के, जो वीडियो को रोक के आप इसे नोट कर सकते हैं, ठीक है। अगर एप्सिलॉन not की बात करें, जो एप्सिलॉन not का मान क्या होता है, एप्सिलॉन not का मान होता है eight point eight five four, क्या होता है eight point eight five four into ten की पावर माइनस ट्वेल्व। याद करिए इसको फटाफट, क्या बताया मैंने, eight point eight five four, eight point eight five four into ten की पावर माइनस बारह, निगेटिव ट्वेल्व होता है। फटाफट इसको याद हो गया होगा आपको, फटाक से लिखिए अपने कॉपी में लिखिए। उसके बाद हम इसके अगर हम मात्रा की बात करें तो इसी का उल्टा हो जाएगा, क्योंकि एप्सिलॉन not ऊपर गया, एप्सिलॉन not ऊपर गया, तो इसका पूरा मान फिर ऊपर चला जाएगा। तो Q square upon newton into metre square होता है। जो इसका मात्रक होता है वो Q square upon newton into metre square होता है। अगर इसकी बीमा की बात करें हम, एप्सिलॉन not की बीमा की बात करें, इसकी बीमा क्या होती है, तो एम वन, एम का माइनस वन, एल का माइनस थ्री, नहीं हाँ एम का माइनस वन होता है, और जो एल का है वो माइनस थ्री होता है, और टी का प्लस फोर और ए का टू, ये इसकी बीमा है, ठीक है। अगर इसको याद करने का तरीका है माइनस का तेरह प्लस का बयालीस, आप इस तरह याद कर सकते हैं। M L T A, M L T A माइनस का तेरह और प्लस का बयालीस होता है। याद करने का तरीका है। आइए उसका एक आपको हम होमवर्क में एक क्वेश्चन दे रहे हैं, ठीक है, आप लोग करिएगा और बता भी दूंगा यहाँ पे, आप वीडियो को पॉज करके करिएगा, क्योंकि अगर आप ईमानदारी से करेंगे तो आपको बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। आप कमेंट में फटाफट बताइएगा इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। क्वेश्चन है हमारा, कॉपर में के का मान कितना होगा। ऑप्शन दे दे रहा हूं मैं। ऑप्शन है आपका पहला जीरो, दूसरा है इनफाइनाइट, तीसरा है वन और चौथा है नन ऑफ these. आप फटाफट कमेंट में बताएं इसका आंसर क्या होगा, ठीक है, फटाफट कमेंट बताएं। तो इसका मैं आंसर बता दे रहा हूं, इसका आंसर होता है इनफाइनाइट, क्योंकि मैंने बताया धातुओं में के का मान क्या होगा, मेटल में के का मान तो होता है इनफाइनाइट, ठीक है। ये आपका आज का कॉन्सेप्ट था, आज का क्लियर कॉन्सेप्ट हुआ। अगर आपको कोई पैसा नहीं लग रहा है, आप फटाफट वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट बताएं कि सर आज कैसा पढ़ाए हैं। आज मैंने बढ़िया पढ़ाया आपको, न वीडियो कटिंग भी ज्यादा नहीं हुई है। आप फटाफट लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।